Guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, आज हम करेंगे class 8 की बुक से ज्योग्राफी का एक चैप्टर agriculture. तो agriculture जो चैप्टर है ये एक छोटा सा चैप्टर है, बहुत आसानी से आपको समझ आ जाएगा, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ें डिफिकल्ट नहीं है। बट class 8 के बच्चे इस बात को ध्यान रखें कि 9th में ये चैप्टर अगेन आपके सोर्स सिलेबस में आने वाला है, ठीक है। 9th में इससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं, सो इस चैप्टर को यहाँ पर बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो चलिए विदाउट डिले अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। Agriculture is one of the most important economic activities in the world. भाई देखो, खेती जो होती है, agriculture जो होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब क्या है भाई, इससे काफ़ी ज़्यादा पैसा आता है, ठीक है, वर्ल्ड में। तो वापस लेते हैं, agriculture is one of the most important economic activities in the world. जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं वर्ल्ड में, ठीक है, तो उसमें agriculture जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या फिर कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट मीन्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The different economic activities performed by human beings are broadly grouped in three types. जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ इंसान के द्वारा की जाती हैं वर्ल्ड में, ठीक है, जितनी भी द डिफरेंट इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो भी परफॉर्म की जाती हैं ह्यूमन बींग्स के द्वारा, उसको ब्रॉडली ग्रुप किया गया है तीन कैटेगरीज में, एक तो प्राइमरी, दूसरी सेकेंडरी और तीसरी है टर्शरी, ठीक है। अब एक एक करके पढ़ेंगे, इन पे क्वेश्चंस आते हैं। तो ये तो वन मार्कर क्वेश्चन आ जाएगा, है ना, कि डिफरेंट इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कौन कौन सी होती हैं। तो हमारी प्राइमरी होती है, सेकेंडरी होती है, टर्शरी होती है। यही क्वेश्चन अगर आपका मान लीजिए 5 मार्कर आ गया है ना, तो आपको, अ, लॉन्ग क्वेश्चन की तरह से इसको फिर डिस्क्राइब भी करना पड़ेगा। तो एक एक करके पढ़ते हैं। द प्राइमरी एक्टिविटीज़, तो प्राइमरी एक्टिविटीज़ में क्या आता है, includes the excretion of raw material from the earth surface, ठीक है, अर्थ के सरफेस में से रॉ मटेरियल को बाहर निकालना है, ठीक है, एक्सक्रिएशन करना, उसको बाहर निकालना। The main primary activities are hunting, food gathering, ठीक है, पेट्रोलिज्म और फिशिंग और फॉरेस्ट्री, माइनिंग, agriculture. तो ये सारा क्या होता है, प्राइमरी एक्टिविटीज़ के अंदर आ जाता है, ठीक है। तो मतलब हंटिंग करना है, शिकार करना है, फूड गैदरिंग मतलब जैसे फल वगैरह इकट्ठे कर लेना, सब्जियां इकट्ठे कर लेना, और पेट्रोलियम वगैरह निकालना, फिर फिशिंग मछली वगैरह पकड़ना, फॉरेस्ट्री मतलब जंगल वगैरह से रिलेटेड हो गया, वहाँ के सामान ले निकालना या, अ, उपलब्ध कराना, और माइनिंग हो गया, खुदाई वगैरह करना, agriculture खेती, ये तो सारा प्राइमरी एक्टिविटीज़ में आ जाता है। फिर सेकेंडरी एक्टिविटीज़ क्या है, secondary activities includes the processing of raw material and converting them into finished goods of higher value. अब देखो आपने क्या किया, मान लो आपने फिश पकड़ ली, अब इसको बेचना भी तो होगा ना, या इसका, इसका कुछ इस तरीके से, अ, जैसे फिश का ऑयल बनाया जा रहा है, तो उस रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करना है, ठीक है, इनटू फिनिश गुड्स, जो कि मार्केट में फिर बेचा जा सके, जिसकी हायर वैल्यू हो सके, है ना। आपने हंटिंग किया, लेट सपोज आपने, अ, एक जानवर पकड़ा, अब उस जानवर की खाल से अगर आपको कुछ बनाना है तो वो हमारा सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आ गया, प-, पकड़ना, अ, प्राइमरी एक्टिविटीज़ में आया, लेकिन उसको कुछ फिनिश्ड गुड्स बनाना, उससे सामान बनाना, अ, ये जो है वो सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में आता है, ठीक है। तो secondary activities includes the processing of, sorry, processing of raw materials And converting them into finish goods of higher values. The main secondary activities are industries, है ना, इंडस्ट्रीज़ में तो सब सारे काम होते हैं, such as making steel from iron ore. अब आयरन ओर में से स्टील बनाना ये इंडस्ट्रीज़ वगैरह में होता है, है ना, तो ये हमारा सेकेंडरी एक्टिविटीज़ के अंदर आ गया। एंड वीविंग क्लोथ, अब क्या हुआ, आपने क्या किया, आपने agriculture के द्वारा जो है वो कॉटन उगाया, ये प्राइमरी एक्टिविटी हो गई, एक्टिविटीज़ में से आ गया। अब वीविंग क्लोथ जो आ गया वो आ गया हमारा सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में से, है ना, तो उसको कुछ बनाना उससे। अब टर्शरी एक्टिविटीज़ क्या होती हैं, ये क्वेश्चन सारे ना अलग पॉइंट में भी आ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि मान लो शॉर्ट नोट आ जाए प्राइमरी एक्टिविटीज़ पे, शॉर्ट नोट आ गया सेकेंडरी एक्टिविटीज़ पे, तो पूरे पूरे पैराग्राफ आपको अच्छे से याद करने हैं, छोटे छोटे पैराग्राफ से तो हो जाएंगे ये। टर्शरी एक्टिविटीज़ में इंक्लूड करती हैं all types of services which support the primary and secondary activities. तो ये क्या करती हैं, ये सपोर्ट करती हैं, किसे सपोर्ट करती हैं, प्राइमरी एक्टिविटीज़ को और सेकेंडरी एक्टिविटीज़ को। तो सपोर्ट कैसे करती हैं ये भाई, the main tertiary activities are transport. अब आपने यहाँ क्या किया, यहाँ पे उगाया, सेकेंड वाले प्राइमरी में उगाया, सेकेंडरी में उससे कुछ सामान बनाया, तो तीसरी वाली एक्टिविटी क्या करेगी, उसको ट्रांसपोर्ट करेगी, मार्केट तक भी तो जाना है ना, बेचना भी तो है ना उसको, तो ट्रेड हो गया, एजुकेशन हो गया, बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया, एडवर्टाइजिंग हो गया, ये सारी बातें बहुत अच्छे से याद कर लेना, ये सारा आ जाता है टर्शरी एक्टिविटीज़ में से। Agriculture is a primary activity. देखो प्राइमरी एक्टिविटी होती है हमारी agriculture and is closely related to होता है नेचुरल इन्वायरमेंट, कि भाई किस जगह का इन्वायरमेंट जो है वो कैसा है, वहाँ पे उसी चीज़ की खेती की जा सकती है। The term agriculture has been derived from, ये कहाँ से आया वर्ड जो है agriculture वर्ड आता है लैटिन वर्ड एगर से, ठीक है, लैटिन का एक शब्द है एगर, उससे आया है, जिसका मतलब होता है सॉइल, एंड कल्चर का मतलब क्या होता है, कल्टीवेशन। सॉइल का कल्टीवेशन तो हो गया agriculture. Thus agriculture defined as the art and science of cultivating. किस चीज़ को कल्टीवेट करना, the soil and raising, तो उसमें से क्या निकालना, क्रॉप्स, फसल निकालना, एंड लाइव स्टॉक यानी पशुधन को रखना, ये भी agriculture के अंदर ही आ जाता है, ठीक है, मतलब जानवरों को जो पालते हैं ना, जानवरों को रखते हैं। अब it is still not known when agriculture actually started. तो ये तो भाई देखो नहीं कहा जा सकता कि agriculture कब स्टार्ट हुआ था। तो प्रिमिटिव जो मैन होते थे, यानी कि पहले टाइप के जो इंसान होते थे, पुराने ज़माने के व्यक्तियों की बात चल रही है, वर जो होते थे फूड गैदरर्स होते थे, मतलब खाना इकट्ठा करते थे। फिर लेटर बाद में क्या हुआ, the invention of agriculture हाँ हुआ, जिसने हेल्प किया था उनको लीड करने के लिए एक सेटल्ड लाइफ। अब सेटल्ड लाइफ कैसे लीड करने लगे agriculture से? अब मान लो कि यहाँ पर ये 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 सब व्यक्ति हैं, ये रह रहे हैं, अब इन्होंने यहाँ पर कुछ बोया, अब बोया है तो यहीं पर ही रहना पड़ेगा ना, इसको पानी देना है, ठीक है, इसकी देखभाल करनी है फसल की, और उसके बाद फिर इसकी कटाई करनी है, तो ये सब कार्य के लिए फिर वो लोग एक तरीके से यहीं रहने लगे। पहले क्या होता था, खाना बदोश होते थे, मतलब एक जगह से नोमेड्स टाइप, जैसे एक जगह रहे फिर चले गए, फिर कहीं और रहने लगे, अब कहीं और रहने लगे। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, जब उन्होंने खेती वगैरह करनी शुरू की, तो ऑब्वियस सी बात है, पशुओं को पालना शुरू किया, खेती शुरू करी, तो agriculture की वजह से वो लोग सेटल्ड लाइफ जो है वो लीड करने लगे। At present though we are living in the industrial age, भाई हम, हम पता है कि भाई हम लोग जो है एक इंडस्ट्रियल एज में, इस समय तो इंडस्ट्रीज़ वगैरह बहुत ज़्यादा लगी हुई हैं। Still more than half of the world's population is directly और इनडायरेक्टली एंगेज है किसमें, agriculture में। भाई हमें पता है कि आधी दुनिया जो है, मतलब इंडस्ट्रियल एज तो चल रही है, फिर भी आधी दुनिया की पॉपुलेशन हम बोल रहे हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वो एंगेज है agriculture में। About 61.5% of India's total population is still dependent on agriculture. तो 61.5% जो है इंडिया का टोटल पॉपुलेशन जो है वो डिपेंडेंट है agriculture पे। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। With the spread of agriculture as a global activity, great progress has been made in every aspect of crop production. जैसे प्लोइंग हो गया, सोइंग हो गया, इरिगेशन हो गया। इरिगेशन क्या होता है भाई, चलो एक एक करके देखते हैं। With the spread of agriculture, इस तरह से agriculture जो है वो फैला as a global activity. Global activity मतलब पूरी दुनिया में agriculture होने लगा है ना, मतलब लोग जानवर भी पालने लगे, खेती भी करने लगे। तो great progress has been made, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हुई in every aspect of crop production में, मतलब क्रॉप प्रोडक्शन के हर एक उसमें बहुत ज़्यादा ही, अ, जो है प्रोग्रेस हुई। अब क्या क्या हुआ देखो, सच एज प्लोइंग। प्लोइंग में क्या होता है, खेत को जोतना। जोतना मीन्स जैसे बहुत हार्ड मिट्टी है तो इसको मिट्टी को खोद खोद के ढीला करना, ठीक है, तो ये प्लोइंग हो गया। तो पहले क्या होता था, सिर्फ फावड़े वगैरह से कर लेते थे, धीरे धीरे बड़ी बड़ी मशीनें आने लगी। सोइंग हो गया मतलब बीज बोना। इरिगेशन हो गया, पहले तो वैसे पानी कुएँ मुएँ से ही डालते थे, अभी तो बहुत बड़े बड़े स्प्रिंकलर सिस्टम हो गया, ड्रिप, ड्रिप इरिगेशन सिस्टम हो गया, बहुत सारी चीज़ें नई नई आ गई है ना, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हुई है। वीडिंग, वीडिंग का मतलब क्या होता है, अनवांटेड प्लांट्स को उखाड़ के फेंक देना, ठीक है, तो वो उस पर भी बहुत काम हुआ। हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग क्या होता है, फसल की कटाई। तो यहाँ सारी चीज़ें जो पुराने टाइप के जो, अ, मेथड होते थे उसकी बजाय अब धीरे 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 काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस हुई, काफ़ी अच्छे अच्छे मेथड्स भी आ गए इन सारे काम के लिए। Humans beings have been, human beings have been developed various means and techniques to increase agriculture. तो जो इंसान है उसने डेवलप किए बहुत सारे मीन्स मतलब तरीके एंड टेक्निक्स इंक्रीज करने के लिए agriculture प्रोडक्शन को, है ना, खेती के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। It was necessary, ये ज़रूरी था to meet the increasing demand of food for the growing population. धीरे धीरे क्या हुआ भाई, पॉपुलेशन बढ़ती चली गई है ना, अ, जनसंख्या बढ़ रही है तो फूड की डिमांड भी बढ़ रही है, भाई जितने ज़्यादा लोग हैं उतना ज़्यादा खाना खाएँगे। तो फिर अब हमें ऐसा पुरानी टेक्निक से तो हमारा काम चल नहीं रहा था, तो धीरे धीरे क्या हुआ, इन सब चीज़ों पे अब बहुत ज़्यादा विकास होने लगा, इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा ही प्रोग्रेस हुई। अब the introduction of farm machinery help to increase the crop production. जो इंट्रोडक्शन है किसका? फार्म मशीनरी का। वो हेल्प करता है इंक्रीज करने में क्रॉप प्रोडक्शन को and brought more area under cultivation. और इसकी वजह से क्या होता है कि ब्रॉट मोर एरिया मतलब बहुत ज़्यादा एरिया पे हम जो है कल्टीवेशन कर पाते हैं। Agriculture provides not only food for human beings and animals but it is also the main source of raw material for industries. अब देखो, आपने एक फैक्ट्री लगाई है तो फैक्ट्री में कुछ तो बनाओगे। लेट्स सपोज आपने एक कपड़े की फैक्ट्री लगाई है तो कपड़े के लिए बनाने के लिए कॉटन, जूट, कुछ तो कुछ तो चाहिए ना, तो वो तो उगाना पड़ेगा आपको, है ना। तो वही चीज़ बोल रहे हैं कि Agriculture ने प्रोवाइड किया है, Agriculture प्रोवाइड करती है नॉट ओनली फूड, केवल खाना ही नहीं प्रोवाइड करती for human beings and animals के लिए, बट इट इज़ ऑल्सो, ये है क्या, main source of raw material भी है ये, ठीक है, main source of raw material भी है किसके लिए, इंडस्ट्रीज़ के लिए, सच एज टेक्सटाइल्स के लिए, शुगर के लिए, ऑयल के लिए। It also acts as a consumer of industrial products. ये एक कंज्यूमर का काम करती हैं इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का। लाइक कंज्यूमर का मतलब क्या हुआ, जो कंज्यूम करे, जो आपके प्रोडक्ट को यूज़ करे। आपने खेती करके कोई चीज़ उगाई है तो इंडस्ट्री में वो चीज़ आप बेच रहे हो, है ना, तो वो लोग कंज्यूम कर रहे हैं इस चीज़ को। लाइक फार्म मशीनरी हो गई, फर्टिलाइजर्स हो गए, पेस्टिसाइड्स हो गए। The prosperity of the industrial sector depend करती है अपॉन Agriculture प्रॉस्पेरिटी पर। भाई देखो, इंडस्ट्रियल सेक्टर कितना समृद्ध होगा, कितना उसके पास, अ, पैसा आएगा, ये सब चीज़ें डिपेंड करती है ना Agriculture की प्रॉस्पेरिटी कितनी है। जितना बढ़िया सामान उगेगा उतना बढ़िया इंडस्ट्री में जाके और अच्छा बनेगा, ठीक है। फैक्टर्स इंक्लूडिंग Agriculture. अब Agriculture में कौन-कौन से फैक्टर्स इंक्लूड करते हैं? The method of farming, method कैसा है फार्मिंग करने का, टाइप्स ऑफ क्रॉप्स का वहाँ पे कौन-कौन सी ग्रो होती हैं, and the amount of production vary करता है फ्रॉम प्लेस टू प्लेस कि भाई कहाँ पर कितना जो है वो, अ, चीज़ें उग पाएंगी। This is due to the changing environment condition. अब ऐसा किस लिए होता है? क्योंकि भाई देखो, आप पहाड़ पर रहते हो तो वहाँ पर आप कम उगा सकते हो चीज़ें, वहाँ पर इतनी क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छी नहीं होती है कि आप सब चीज़ें उगा पाएँ। आप प्लेन्स में रहते हो, यहाँ पर ज़्यादा चीज़ें आप उगा सकते हो, आप रेगिस्तान में रहते हो वहाँ पर भी नहीं उगा सकते। तो डिपेंड करता है कि आपका इन्वायरमेंट कैसा है, इन्वायरमेंटल कंडीशंस कैसी हैं। Some of the physical and economic factors which greatly influence, जो बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं Agriculture पे, आर एज अंडर नीचे दिए हुए हैं। इससे पहले हम ये पढ़े, हम ये पढ़ लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, इनको छोड़ना नहीं। The cultivation of vegetables for direct sale to the consumers and restaurants is called truck gardening. ठीक है, तो इसको याद कर लेना। जो कल्टीवेशन होता है, उगाए जाते हैं वेजिटेबल्स किस लिए, जिससे कि कंज्यूमर को हम डायरेक्ट दिया या रेस्टोरेंट्स में डायरेक्ट दिया, उसको ट्रक गार्डनिंग कहते हैं। हॉर्टिकल्चर पे भी शॉर्ट छोटा क्वेश्चन आता है और पिसिकल्चर पे भी आता है, तो ये भी याद कर लेना। The cultivation of fruits, fruits को उगाना जो है वो हॉर्टिकल्चर में आता है। And the breeding of fish, ये वाला, ठीक है, सॉरी, ये वाला जो हमारा पॉइंट है, ये पिसिकल्चर कहलाता है, यानी कि मछली पालन करना। The breeding of fishes specially developed जो कि पॉन्ड में रखते हैं। मान लो पॉन्ड में मैंने खूब सारी मछलियाँ यहाँ पर पाल रखी हैं तो ये पिसिकल्चर कहलाता है, ठीक है। आप आ जाओ यहाँ पर हम बात करते हैं। तो जो फिजिकल और इकोनॉमिक फैक्टर्स की हम बात कर रहे थे वो देखते हैं। सबसे पहले रिलीफ। तो रिलीफ क्या होता है? The land on which crops are grown is known as arable land. तो जिस जो लैंड है जिस पर हमने ना क्रॉप को ग्रो किया है, the land on which crops are grown, वो लैंड जिस पर हम क्रॉप्स को उगाते हैं उसको हम बोलते हैं एरेबल लैंड, ठीक है। The low land such as rivers basin, river basin, जो लो लैंड जैसे कि रिवर बेसन हो गया, फ्लड प्लेन्स हो गया एंड डेल्टाज हो गया, are more suitable for growth, क्योंकि यहाँ की जो मिट्टी होती है वो बहुत अच्छी होती है and development for of agriculture के लिए जगहें बहुत अच्छी होती है। Then highlands, अब अगर आप माउंटेन पे उगाना चाहो तो उससे ज़्यादा बेटर क्या है, जो रिवर बेसन्स होते हैं लो लैंड्स वगैरह के, ठीक है, वो अच्छे होते हैं। फ्लड प्लेन्स जहाँ पे बाढ़ आके चली गई हो और उसके बाद वो जगह में पे मिट्टी वगैरह जैसे इकट्ठी हो जाती है ना, जैसे बाढ़ का पानी आएगा तो वहाँ पे उस जगह पे बहुत अच्छी मिट्टी इकट्ठी हो जाती है, वो जगहें हो गई। डेल्टाज हो गए, डेल्टा क्या होता है, जैसे समुद्र में जाने से पहले जो नदी है वो डेल्टा बनाती है ना, तो यहाँ पर यहाँ पर ये जगहें जो होती है ये बहुत अच्छी हो जाती हैं उगाने के लिए फसल वगैरह देन हाईलैंड्स के मुकाबले। In the lowlands dense population not only provides adequate and cheap labour. देखो अगर हम बात करते हैं लो लैंड पे, तो लो लैंड पे पब्लिक ज़्यादा रहती है, माउंटेन्स के मुकाबले लो लैंड प्लेन्स पर पब्लिक ज़्यादा रहती है, पॉपुलेशन डेंस होती है, डेंस मतलब घनी, बहुत सारे लोग रहते हैं। तो अगर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो एडिक्वेट और चीप लेबर भी मिल जाएगी। एडिक्वेट मतलब जितनी मात्रा में हमें चाहिए अच्छे से, मतलब बहुत सारे लोग हैं तो बहुत सारे लोग मिल गए ना काम करने के लिए, और चीप लेबर भी मिल जाती है। आप जहाँ पर लोग कम होंगे वहाँ पर तो लोग ज़्यादा पैसा मांगेंगे काम करने का। तो लो लैंड में क्या होता है, एडिक्वेट जो है और चीप लेबर हमें मिल जाती है, but also our ready market भी है फार्म प्रोडक्ट्स के लिए। आपने यहाँ पर कुछ उगाया तो बेचने के लिए यहाँ पर बहुत सारी पब्लिक भी तो रह रही है, तो आप आराम से वहाँ पे बेच भी सकते हो। In the hilly area soil erosion is rapid. लेकिन अगर हम बात करें हिली एरियाज़ की तो वहाँ पे तो सॉइल जो है वो उड़ उड़ के बह जाती है, कभी उड़ जाती है, तो सॉइल इरोजन रैपिड होता है, लगातार होता है। मोर ओवर फिर भी farm machinery के not be use and means of transportation limit. अब इसके अलावा और क्या होता है कि भाई जो फार्म मशीनरी है वहाँ पर जाके हम यूज़ नहीं कर सकते उसको, इतना बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है ना वहाँ पर ले जाना, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सब डिफ़िकल्ट है वहाँ पे, ठीक है। ये मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट वगैरह कुछ बहुत अच्छा उगा भी लिया माउंटेन्स वगैरह पे, फिर उसको नीचे लाना ट्रकों से, तो वो सब चीज़ें वहाँ पे बहुत डिफ़िकल्ट है। दूसरी बात आ जाती है कि भाई क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है किसी जगह की। Hot and humid climate favour करता है agriculture को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई agriculture के लिए कैसा क्लाइमेट होना चाहिए, हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए। दस कल्टिवेशन जो पॉसिबल है almost throughout the year, पूरे साल पॉसिबल होता है इन द इक्वेटोरियल और ट्रॉपिकल रीजन्स में, है ना, क्योंकि इक्वेटर के आजू बाजू यहाँ पर और यहाँ पर काफ़ी जो है जैसे वार्म और वेट क्लाइमेट रहता है, ठीक है, और ट्रॉपिकल रीजन्स में भी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, लेकिन ऊपर फ्रीज जोन में हम नहीं कर सकते सब। तो यहाँ पर जो है एक अच्छा हमारे को कह सकते हैं कि हम मौसम मिल जाता है, क्लाइमेट मिल जाता है फसल उगाने के लिए। In the winter season and in cold regions the temperature is too low. अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं, sorry just a minute, throughout वापस आते हैं। Hot and humid climate favour करता है agriculture. Thus thus cultivation is possible almost throughout the year in equatorial and tropical regions. In winter seasons and in cold regions the temperature is too low. अगर हम बात करें भाई विंटर के सीज़न की, सर्दियों के मौसम की, और कोल्ड रीजन्स की, जैसे कि भाई जो पोलर रीजन्स वगैरह होते हैं ना, जो इक्वेटर से बिल्कुल दूर दूर रहते हैं, यहाँ पर ये पोलर रीजन्स होते हैं, तो ये वाली बात जो अगर हम करें बहुत ज़्यादा कोल्ड रीजन्स की, तो यहाँ पर टेम्परेचर कैसा होता है, बहुत ज़्यादा कम होता है प्लांट की ग्रोथ के लिए। लेकिन हमें तो एक नॉर्मल टेम्परेचर चाहिए ना, वो नहीं मिल पाता। तो मॉइस्चर रिक्वायर्ड होता है for crops is also essential for culture. तो मॉइस्चर भी, मॉइस्चर भी एक रिक्वायरमेंट है, है ना, कल्टीवेशन के लिए। इट वरी करता है अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर. भाई मॉइस्चर भी जो है वो वरी करेगा अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर, कहाँ पर कितना है। More moisture is needed in the tropical areas. अगर हम बात करें ट्रॉपिकल एरियाज की, यहाँ पर मॉइस्चर ज़्यादा चाहिए than in the temperate areas. Temperate areas के ट्रॉपिकल एरियाज में मॉइस्चर ज़्यादा चाहिए। More moisture needed in the tropical areas than in the temperate areas. Even for the small crop, थोड़े क्रॉप के लिए भी चाहिए। It is difficult to grow crops in dry areas without irrigation. आप पानी नहीं डालोगे, रेगिस्तान वगैरह की बात कर लो अगर, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा पानी वहाँ पर नहीं मिल पाता, इरिगेशन नहीं हो पाता, इसीलिए तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रॉप्स ग्रो नहीं कर पाती। तो वो यही बोल रहे हैं कि भाई ड्राई एरियाज में डिफिकल्ट होता है क्रॉप्स को ग्रो करना। सॉइल की अगर हम बात करते हैं तो soil is not only supports the plant but also acts as a medium to supply moisture. देखो सॉइल क्या होता है कि ये कह रहे हैं कि प्लांट को सपोर्ट ही नहीं करती, लेकिन इसके अलावा वो और क्या काम भी करती है कि वो मॉइस्चर भी सप्लाई करती है, है ना, धरती के नीचे। जैसे क्या होता है, मान लो यहाँ पे अपने एक प्लांट उग रहा है, ये मेरा प्लांट उग रहा है, तो सॉइल की जो, जो ये जो जड़ें होती है प्लांट की, नीचे मिट्टी में जाती जाती हैं, यहाँ समझ लो, और नीचे तो ग्राउंड वाटर होता ही है कहीं ना कहीं, तो जो इस तरीके से ये जो मिट्टी है ये इसको क्या प्लांट को मॉइस्चर भी तो दे रही है ना, सप्लाई करती है। अब आके आ जाओ द कमर्शियल, ये भी पॉइंट याद रखना, यहाँ से बड़े क्वेश्चंस आते हैं। The commercial rearing worms in order to obtain silk, उसको हम बोलते हैं सेरिकल्चर। छोटे छोटे क्वेश्चन जरूर आएंगे इसमें, फिर लव ट्रू फॉल्स ये सब आता है, ठीक है। तो सिल्क वॉर्म्स को पालना सिल्क प्राप्त करने के लिए सेरिकल्चर कहलाता है। The cultivation of grape vine for the production of grapes is called viticulture, ठीक है। तो ग्रेप वाइन का कल्टीवेशन करना, आ, किसको, ग्रेप्स को प्राप्त करने के लिए, मतलब अंगूरों को उगाना, उगाना, तो विटिकल्चर कहलाता है। द कल्टीवेशन ऑफ फ्लावर्स को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं फ्लोरिकल्चर, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप याद कर लेना। अब हम वहाँ से लाइन को कंटिन्यू करते हैं अपनी। क्या लाइन थी हमारी भाई, the soil is not only supports the plants but also acts as a medium to supply moisture.
And nutrients to the plants. तो मॉइस्चर भी देती है, न्यूट्रिएंट भी देती है सॉइल, है ना, प्लांट के लिए। Porous soil is soft. Porous soil जो होती है, पोरस कैसी होती है, जैसे भुरभुरी मिट्टी होती है। आप हाथ में लो, जैसे नमक होता है ना भुरभुरा, एकदम ऐसे टाइट नहीं होता, ऐसे आप लो तो फ्री फ्री फ्लो जाएगा। तो ऐसी पोरस जो मिट्टी होती है, थोड़ी ढीली मिट्टी जिसे हम बोल सकते हैं, वो सॉफ्ट होती है and can be tilted easily. हम उसको आराम से अल्टा पल्टी कर सकते हैं। अब एक गमले की मिट्टी देखो, एकदम ठस हो रखी है, बिल्कुल वो हिल ही नहीं रही है, है ना। तो फिर हमें बहुत सारा पानी डाल के उसको पोरस बनाना पड़ेगा, उसको ढीला करना पड़ेगा। लेकिन एक मिट्टी है जिसको हमने क्या कर रखा है, आराम से उसको पानी वानी डालते हैं, हिलाते डुलाते रहते हैं, उसके अंदर हवा रहती है, नमी भी रहती है, हवा भी रहती है। उससे क्या होता है, वो एकदम ऐसी हो जाती है जैसे नमक हाथ से छूने में होता है, बिल्कुल भुरभुरा हो जाता है। तो ऐसी मिट्टी वो कह रहे हैं कि टिल्ट करना हमें देखो आसान हो जाता है। Clay soil as a high moisture retentive capacity, जो क्लेई सॉइल होती है वो क्या है, मॉइस्चर को बहुत ज़्यादा पकड़ के रख सकती है। जो एल्यूवियल सॉइल होती है इज़ मोर फर्टाइल। अब सॉइल के बारे में भी शॉर्ट नोट आ सकता है, तो इसको याद कर लेना। तो जो एल्यूवियल सॉइल होती है वो बहुत अच्छी होती है, बहुत फर्टाइल होती है, ठीक है, उसमें फसल बहुत अच्छे से उग पाती है। The soil which has a variety of chemicals in it is suitable for the production of variety of crops. ऐसी मिट्टी जिसमें वैरायटी ऑफ केमिकल्स होंगे वो प्रोडक्शन के लिए अलग अलग टाइप की नेचुरल, ठीक है, नेचुरल की बात करें केमिकल्स की भी, ठीक है, तो वो प्रोडक्शन के लिए वैरायटी ऑफ क्रॉप्स के लिए बहुत अच्छी रहती है। हाउ एवर फिर भी the fertility of the soil reduce हो जाती है, कम हो जाती है विद कंटिन्यूस कल्टिवेशन। आप एक ही मिट्टी में बार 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 पौधे उगाते रहो और उसके अंदर आप फर्टिलाइजर्स या फिर कुछ कुछ भी खाद वगैरह आप मेन्योर वगैरह नहीं ऐड करोगे तो एक टाइम पर उसकी पावर बहुत कम हो जाती है, ठीक है। Thus it is necessary to maintain the fertility of the soil. तो कैसे मेंटेन रखें, उसको बढ़िया मात्रा में पानी दें, उसको बढ़िया मात्रा में धूप दें, उसको फर्टिलाइजर्स और मेन्योर वगैरह उसके अंदर टाइम टू टाइम डालें। एसिडिक है या you know basic है तो ये सब चेक करते रहें, तो वो चीज़ों से आप उसकी सॉइल की फर्टिलिटी को बचा के रख सकते हो। इकोनॉमिक फैक्टर्स क्या होते हैं भाई, तो इकोनॉमिक फैक्टर्स इंक्लूड करते हैं, इकोनॉमिक मतलब पैसे से रिलेटेड फैक्टर, ठीक है। तो economic factor includes the availability of farm input, adequate and cheap labour, transport facilities, markets and loans for the farmers. तो ये सारी चीज़ें फार्मर के पास होनी चाहिए। भाई एक तो अवेलेबिलिटी होनी चाहिए फार्म इनपुट की, ठीक है, एडिक्वेट मतलब काफ़ी मात्रा में, और चीप लेबर मतलब सस्ती लेबर भी होनी चाहिए। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी आपने उगाया तो उसको ले जा भी सको इधर उधर, मार्केट भी चाहिए बेचने के लिए, लोन मिल जाए फार्मर्स को क्योंकि उनके पास इतना पैसा तो नहीं होता है कि वो सारा बीज वीज सब खरीद लें और सभी कुछ कर पाएँ, है ना। इकोनॉमिक फैक्टर भी है। तो कहना चाहिए जहाँ के किसान समृद्ध ज़्यादा होंगे तो वहाँ पर जो है वहाँ पे वो लोग ज़्यादा अच्छे से उगा सकते हैं। The main factor inputs are seeds. तो मेन फैक्टर इनपुट्स क्या हैं वो भी याद कर, मेन मेन फार्म इनपुट्स क्या हैं भाई, सीड होनी चाहिए किसान के पास, अच्छी फर्टिलाइजर्स होने चाहिए, मशीनरी होनी चाहिए, एंड लेबर तो होनी ही होनी चाहिए, है ना, उगाएगा कौन नहीं तो। अदर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जो है are the system of land tenure.
Land use, availability of farm machinery, है ना, गवर्नमेंट की policies and the level of scientific and technological developments, ये भी आजकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, है ना। बहुत ज़्यादा साइंटिफिक तरीके आ गए हैं फसलों को उगाने के, टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स होने लगे हैं। अब अगर हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ फार्मिंग की, तो due to the very variable environmental conditions, क्योंकि अलग अलग इन्वायरमेंटल कंडीशंस होती हैं in the world, various types of farmings have developed. तो बहुत अलग अलग टाइप की जो फार्मिंग है वो डेवलप हो चुकी है। The different types of farming may also be modified due to changing geographical conditions और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। तो डिफरेंट फार्मिंग जो है मे बी मॉडिफाइड, मतलब मॉडिफाई हो गई है किसकी वजह से, uh, क्योंकि जियोग्राफिकल कंडीशंस अलग है, कहीं ठंड है, कहीं गर्मी है, कहीं पहाड़ है, कहीं प्लेन है, और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की वजह से भी। On the basis of geographical conditions, demand of the products, labour and level of technology, farming can be classified. भाई देखो, आप कहाँ पर रहते हो उसके हिसाब से वहाँ पर लेबर भी मिलेगी, उसके हिसाब से आपकी टेक्नोलॉजिकल लेवल भी होगा, फार्मिंग, ये सब हम इसीलिए इसको क्लासीफाई किया गया है अलग अलग टाइप में। आप पहले आती है सबसिस्टेंस फार्मिंग, ये होती है जीवन निर्वाह करने के लिए केवल, मतलब किसान अपनी फैमिली को खिलाने पिलाने के लिए ही करता ही है। तो subsistence farming is mainly practised to meet the needs of the farmers family. Farmer अपनी फैमिली को, जैसे मान लो ये फार्मर का घर है, ये ये चलो यहाँ बना लेते हैं, ठीक है, तो ये फार्मर का घर है और घर के पास उसके पास उसकी ज़मीन का टुकड़ा है, यहाँ पर उससे सब्जियाँ और यहाँ पर थोड़े फल उगा लिए, यहाँ थोड़ी सी जौ बाजरा उगा लिए, ठीक है। तो ये हो गई सबसिस्टेंस फार्मिंग, क्योंकि यहाँ से उगा के वो अपने घर में ले जाएगा और खाएगा पिएगा, राइट। तो in this type of farming farmer use करता है प्रिमिटिव मेथड्स को, पुराने टाइप के मेथड्स को ही फार्मर जो है प्रिमिटिव मेथड को ही यूज़ करता है to produce a variety of crops. He does not look into the suitability of the soil for the cultivation. तो वो ऐसा नहीं देखता बहुत ज़्यादा सॉइल इस काबिल है या नहीं है, सुटेबल है या नहीं है, वो थोड़ा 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 सब उगा लेता है अपनी फैमिली को खिलाने पिलाने के लिए। The labour is provided by the members of the farmers family. अब फार्मर है, फार्मर की बीवी है, फार्मर के बच्चे हैं, भाई है, भाभी है, तो ये सारे मिलकर इसी लैंड पे काम करते हैं, इसी पे उगाते हैं और इसी में आराम से खाते पीते रहते हैं। All types of manure and a little of chemical fertilizers are used. बस हर तरीके का मेन्योर, यानी कि उनके जानवरों के जो जैसे गोबर वगैरह हो गया वो डाल दिया, वहाँ पे पत्तियाँ वगैरह हो गई वो डाल ली, तो ऐसे ही जितने जो भी टाइप का उनको मेन्योर मिलता रहता है वो डालते रहते हैं। सब्जियों के छिलके हो गए, फलों के छिलके हो गए, है ना, और लिटिल केमिकल फर्टिलाइजर्स वो थोड़ा यूज़ करते हैं, थोड़ा मात्रा में केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ करते हैं सबसिस्टेंस फार्मिंग में। The production is generally low, production बहुत कम ही होता है क्योंकि वो तो भाई अपनी फैमिली को ही तो खिलाने के लिए कर रहा है ना, बहुत ज़्यादा बेचने के लिए तो है नहीं। Therefore the farmers are poor and their standard of living is low. क्यों? क्योंकि वो इतना तो उगा नहीं रहे हैं कि भाई वो बेच के उसको और चीज़ें ला सके घर का, बस इतना ही उगा रहे हैं कि वो उनका फैमिली खा सके। इसी वजह से जो उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो लो ही रह जाता है और वो पुअर रह जाते हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन क्या होता है? Shifting cultivation is mainly practised in the forested areas of Amazon basin, tropical tropical Africa, और parts of South East Asia and the parts of North East India. यहाँ यहाँ पर शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है, ये याद कर लेना। The land is cleared by cutting and burning bushes and trees. तो लैंड कहाँ से आती है इसके लिए? तो ये क्या करते हैं कि यहाँ पर लैंड के लिए, शिफ्टिंग कल्टीवेशन के लैंड के लिए हम क्लियर करते हैं, कट करते हैं बुशेस को, ट्रीज़ को बर्न कर देते हैं, कट कर देते हैं, ठीक है। तो मतलब एक तरीके से जगह बना ली काट वाट के। The farming methods are primitive, और इसमें भी प्रिमिटिव या मतलब पुराने तरीके के फार्मिंग मेथड्स जो होते हैं। क्रॉप्स लाइक यैम उगाया जाता है, कसावा है, मेज़ है, पोटैटोज़ हैं, ये मोस्टली यहाँ पर ग्रो किए जाते हैं। आफ्टर अबाउट टू और थ्री ईयर्स, लगभग दो तीन साल के बाद the soil loses its fertility, जो मिट्टी होती है वो अपनी फर्टिलिटी को लूज़ कर देती है, कम हो जाती है एंड बिकम्स अनप्रोडक्टिव, और वो फिर वो मिट्टी जो है प्रोडक्टिव नहीं रह जाती, वहाँ पर आप उगाओगे भी तो उगेगा नहीं वहाँ पे। देन उसके बाद फिर क्या होता है, the farmer shifts to another part of the forest. Farmer जो है वो फॉरेस्ट के किसी और पार्ट पे चला जाता है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन समझ लो। पहले यहाँ पर इस जगह पे फॉरेस्ट को काट वाट के उसने उगा लिया, अब यहाँ पर आ गया क्योंकि यहाँ की फर्टिलिटी एक टाइम के बाद कम हो गई, ठीक है। तो this method is called slash and burn agriculture, लंबे लंबे टुकड़े काट कर जला देना, ठीक है। ये यहाँ पर बहुत सारे पेड़ उग रहे थे, इनको काटा, स्लैश, ठीक है, स्लैश एंड बर्न मतलब होता है लंबे लंबे टुकड़े काट कर जला देना, तो वो वाली बर्निंग ये कहलाती है एक्टिविटी, ठीक है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो डिस्ट्रक्टिव, ये डिस्ट्रक्टिव है, है ना। पेड़ों को आपने पहले काटा, जला दिया, बुशेस वगैरह को भी, is still practice in many parts of the world, लेकिन फिर भी ये बहुत सारी जगह वर्ल्ड में ये की जाती है। It is known by different local names in different parts of the world. Shifting cultivation को अलग अलग जगह में अलग अलग नामों से पुकारते हैं, और ये सारी पैराग्राफ जो है वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ से कहाँ पर कैसे नाम से पुकारते हैं, तो भाई देखो इसको झुम, जे एच एम झुम, तो it is jhum in North East India, इसको झुम बोलते हैं, और लदांग बोलते हैं इन मलाया पेनिनसुला में। फिर यहाँ पे से थोड़ा दिख नहीं रहा है ये, ठीक है, फिलीपींस में इसको चिनिंग करके कुछ बोलते हैं, ठीक है। मिल्पा इन सेंट्रल अमेरिका में बोलते हैं, कॉनिक बोलते हैं इन वेनेजुएला में, रोका बोलते हैं ब्राज़ील में, मैसोल बोलते हैं in Congo basin of Africa में। तो ये सब प्लीज़ इसको ना अपनी बुक से अच्छे से याद कर लेना, थोड़ा सा यहाँ पर ब्लर भी आ रहा है, ठीक है। तो विद स्पेलिंग से याद कीजिएगा। अब नोमैडिक हर्डिंग आ जाते हैं। नोमैडिक क्या होता है भाई, देखो नोमेड्स क्या होते हैं, ट्राइब्स जो एक जगह से दूसरी जगह इन सर्च ऑफ फूड, है ना, तो वो सब जो है इधर उधर घूमते हैं। तो nomads are the tribes, nomads वो जनजातियाँ होती हैं जो हू मूव, जो मूव करते हैं फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, एक जगह से दूसरी जगह, in search of means of subsistence people who move in search of pastures for their domestic animals are known as nomadic herders. अब आ जाओ भाई, देखो हमें पता है कि ये लोग क्या करते हैं। नोमैडिक पीपल कौन होते हैं, जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं खाने वाने की तलाश में। और नोमैडिक हार्डर्स कौन से होते हैं, देखो फिर से पढ़ते हैं। Nomadic nomads are the tribes who move from place to place in search of means of subsistence, अपने जीवन निर्वाह के लिए चीज़ों को ढूंढने के लिए इधर उधर ये जाते हैं।
People who move in search of pasture, pastures क्या होते हैं? एक ऐसी जगह जहाँ पर बहुत सारा जो है चारा वारा उग रहा हो। फॉर देयर डोमेस्टिक एनिमल्स, जो मतलब मैंने मान लो कि मैं हूँ ये बंदा, ठीक है, डोमेस्टिक हर्डर मैं हूँ एक, तो मैं क्या करूँगी, मैं अपने बहुत सारे मेरे जानवर हैं, इतने सारे जानवर हैं ये, ठीक है, इनको चराने के लिए लेके जाऊँगी कहीं पर, एक जगह ढूंढूंगी। यहाँ मुझे पता चल गया रोज़ रोज़ खाने आते थे, एक दो महीने बाद यहाँ से अब तो ख़त्म हो गए सारे पेड़, इन्होंने खा लिए, तो फिर मैं दूसरी जगह ढूंढूंगी। तो नोमैडिक हर्डर्स इस तरीके से होते हैं, अपने डोमेस्टिक जानवरों को चराने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं। There seasonal movement with livestock, livestock मतलब अपने पशुओं के साथ, ठीक है। Up hills during the summer, summer में क्या करते हैं यहाँ पर, मैं मतलब बहुत सारे मेरे जानवर हैं, मैं लेकर ऊपर चली गई हूँ गर्मियों के मौसम में ऊपर, ठीक है, गर्मियों के मौसम में यहाँ खूब ये चारा वारा खाते रहे। उसके बाद फिर क्या हुआ, सर्दी आ गई तो वापस हम कहाँ जाते हैं, नीचे की तरफ आ जाते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके के होते हैं। तो ये आ जाओ, their seasonal movement with the livestock up hill during the summer and down hill during the winter in search of pasture. Pasture समझ गए ना, वो जगह है जहाँ पर ये खाएंगे पिएंगे जानवर। इज कॉल्ड, इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं ट्रांस ह्यूमन्स, ठीक है, ट्रांस ह्यूमन्स। अब आ जाओ, nomadic herding is mainly practice in the arid and semi arid regions में होती है of Sahara in Africa, Central Asia and in some parts of India like Rajasthan हो गया, मतलब नोमैडिक हर्डिंग कहाँ होती है ये समझा रहे हैं आपको, है ना। जम्मू एंड कश्मीर हो गया, तो यहाँ पर ही होता है। मान लो कि राजस्थान में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है तो बंदे कहाँ चले जाएंगे यहाँ से, है ना, जम्मू और कश्मीर की तरफ चले गए। जम्मू कश्मीर में बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है तो कहाँ जाएंगे, राजस्थान की तरफ आ जाएंगे। तो इस तरीके से ये वाली बात आपको याद करनी है। जो एनिमल्स ये रेयर करते हैं, पालते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, जैसे शीप है, गोट है, कैमल है, याक है, ये सब ये पालते हैं। दीज एनिमल्स प्रोवाइड फूड, तो ये एनिमल इनको क्या प्रोवाइड करते हैं, फूड वगैरह प्रोवाइड करते हैं और मिल्क वगैरह देते हैं, मीट देते हैं। They also provide wool and hide करते हैं, where are use to make clothes and shelters, ठीक है। आ, तो वूल और हाइड्स इनको प्रोवाइड करते हैं, which are use to make clothes and shelter, इनको बनाने के काम आता है। तो nomadic herders do not have permanent dwellings, तो इनका परमानेंट ड्वेलिंग मतलब आवास, घर, रहने की जगह, ये तो नहीं होता। नोमैडिक है भाई, इधर से उधर घूमना इनकी ज़िंदगी में लिखा हुआ है। The they mostly live in tents, तो जनरली ये ना टेंट्स वगैरह में रहते हैं, which can be easily dismantled. आपने क्या किया, आपने एक टेंट लगाया, अब आपको लग रहा है कि भाई यहाँ तो नहीं अब रहने के योग्य, डंडे उखाड़े यहाँ से, अपना टेंट तय बनाया और ले गए यहाँ से, तो डिसमेंटल आप आराम से कर सकते हो एंड कैरी इसको कर सकते हैं फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। अब आ जाइए दूसरी बात पे आते हैं, सेडेंट्री फार्मिंग क्या होती है। सेडेंट्री फार्मिंग के बारे में आप पढ़ते हैं। इन अर्ली टाइम्स, पहले टाइम में क्या होता था, पीपल यूज़ करते थे, people use to move from one place to another, लोग एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे एज फूड गैदरर्स, हंटर्स, है ना, हार्डर और शिफ्टिंग कल्टीवेशन, कल्टीवेटर की तरह। अब क्या हुआ, when the farmer learn to maintain soil fertility, जब फार्मर को ये समझ में आ गया कि ये जो मिट्टी है ना, मैं इसी की फर्टिलिटी को मेंटेन कर सकता हूँ, मुझे यहाँ शिफ्टिंग कल्टीवेशन की ज़रूरत नहीं है, है ना, मुझे बार बार इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। तो क्या हुआ, when the farmer learn to maintain soil fertility, he settled down at one place, वो एक जगह पर सेटल होने लगे। He adopted technique like crop rotation, है ना, कि कभी ये वाली फसल उगाई, फिर बाद में कोई दूसरी फसल उगाई, तो क्रॉप रोटेशन करने लगे टू कंजर्व सॉइल फर्टिलिटी।
इससे क्या हुआ, सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो बनी रहती है, ठीक है, क्रॉप रोटेशन से, ठीक है। He also developed simple tools for cultivation, simple simple tools भी इन्होंने कल्टीवेशन के लिए बनाए, ने started rearing cattle in his free time, और फ्री टाइम में वो अपने जानवर वगैरह भी पालने लगे। ही डेवलप्ड सम कॉटेजेस, उन्होंने डेवलप किए कुछ छोटे छोटे घर, cottage industries based on local raw material, जो भी होता था, जो भी रॉ मटेरियल आता था फिर उसके अंदर रख लेते थे, तो लोकल इंडस्ट्रीज़ भी इन्होंने बनाई। These activity supplement his income, इस तरीके से क्या हुआ, सप्लीमेंटेड मतलब उनकी इनकम बढ़ गई एज अ सेटल्ड फार्मर, और धीरे धीरे वो सेटल्ड फार्मर भी बन गए। अब आ जाओ इंटेंसिव फार्मिंग क्या होता है। In intensive farming the farmer tries to get the maximum possible inputs from a small plot of land. तो इसमें क्या होता है कि जो फार्मर होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब उस छोटे से लैंड के टुकड़े से ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो आउटपुट लेने की कोशिश करता है। The farmer use simple tools and abundant human labour, तो uh, साधारण से टूल यूज़ करता है और क्या होता है, uh, अच्छी मात्रा में एब्यूडेंट ह्यूमन लेबर को यूज़ करता है। This type of farming is mostly practised in densely populated countries, जो डेंसली पॉपुलेटेड है मतलब बहुत ज़्यादा घनी जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर होती है of the monsoon region. Due to low growing season the fertility of the soil the farmer is able to grow two और थ्री क्रॉप्स एनुअली। तो साल में दो तीन तरीके की क्रॉप तो उगा ही लेता है, क्योंकि लो ग्रोइंग सीजन्स रहते हैं, लॉन्ग ग्रोइंग सीजन्स रहते हैं सॉरी, और फर्टाइल सॉइल होती है तो वो दो तीन क्रॉप तो एनुअली उगा ही लेते हैं सेम ही लैंड पर। Rice is the most important crop grown, ठीक है, तो चावल जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्रॉप जो ग्रो किया जाता है। अदर क्रॉप्स कल्टिवेटेड आर कौन कौन सी होती है इसमें इंटेंसिव वाली में वीट उगाते हैं, मेज़ मक्का उगाते हैं, शुगर केन गन्ना उगाते हैं, पल्सेस दालें वगैरह एंड ऑयल सीड्स उगाते हैं। अब आ जाओ यहाँ पर। So in commercial farming the crops are grown and livestocks are reared. तो कमर्शियल फार्मिंग क्या होता है? कमर्शियल क्या हुआ भाई, देखो बेचने के लिए, पैसा कमाने के लिए तो क्रॉप्स जो ग्रो की जाती हैं एंड लाइव स्टॉक्स जो होते हैं, जानवर जो होते हैं वो पाले जाते हैं for sale in the market, है ना। तो किस लिए होती है कमर्शियल फार्मिंग, ये याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी। Commercial farming can be intensive और एक्सटेंसिव, है ना, इंटेंसिव भी हो सकती है और काफ़ी ज़्यादा फैली एक्सटेंसिव भी हो सकती है। तो farmers are generally large in size, जो फार्म्स होते हैं, खेत होते हैं, वो होते हैं बड़े बड़े इसमें, है ना, और size and the investments are high. अब कमर्शियल हो रही है ना भाई, यहाँ पर मान लो ये लैंड किसी ने ली है तो कमर्शियली अगर वो यहाँ पर उगा रहा है तो बेचने के लिए उगा रहा है, तो लैंड जनरली बड़ी होती है और जो लगाया जाता है इन्वेस्टमेंट जो होते हैं वो ज़्यादातर हाई होते हैं। तो फार्मर्स ट्राई करते हैं to keep the cost of the production as low as possible. तो जो फार्मर्स होते हैं वो कोशिश करते हैं कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम से कम आए, तभी तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। So most of the work on the farm is done by machine. ज़्यादातर काम जो है वो मशीन से किए जाते हैं, बिकॉज मशीन तो देखो भाई एक बार ख़रीद ली तो बार बार तो इतने ज़्यादा पैसा नहीं मानती है, लेकिन आप बंदा अगर लगाओगे तो ऑब्वियस सी बात है कि वो उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं आएगी, उसको काफ़ी पैसा भी देना पड़ता है। This type of farming is mostly practised in the prairies of North America. ये याद करना कहाँ कहाँ होती है, Commercial farming and pampas of South America and the steppes of Eurasia. Commercial grain farming in the middle latitude is essentially is this type. ठीक है, अब आ जाओ एक्सटेंसिव फ़ार्मिंग के बारे में। तो extensive farming is mostly practised in the sparsely populated areas, मतलब जहाँ पर कम लोग होते हैं एक्सटेंसिव फ़ार्मिंग वहाँ पर होती है। ठीक है, where abundant land is available. अब लोग कम रह रहे हैं तो लैंड तो बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, है ना। जहाँ पर ज़्यादा लोग रह रहे हैं तो लैंड कम हो जाती है क्योंकि वो ज़्यादातर लोग यूज़ कर लेते हैं। लेकिन इन एक्सटेंसिव फ़ार्मिंग क्या होता है कि उस जगह पर होती है जहाँ पर लैंड बहुत ज़्यादा मात्रा में है, अवेलेबल है और वो सूटेबल होती है वो लैंड भी फार्मिंग के लिए। तो the land holdings are usually large, जो लैंड होल्डिंग्स होती हैं वो ज़्यादातर बड़े होते हैं and the farm work is done by machine. जो फार्म वर्क होता है वो भी मशीन से होता है। One or two more commercial, one or two commercial crops are generally grown. एक या दो कमर्शियल क्रॉप्स हैं वो जनरली जो उगाई जाती हैं और द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप्स जो ग्रो होती है वहाँ पे होती है wheat and maize. The total output is high, जो टोटल आउटपुट होता है वो काफ़ी हाई होता है, but the yield per hectare is low, लेकिन यह जो फसल उगती है पर हेक्टेयर वो थोड़ी कम होती है, उपज जिसे कह सकते हैं। टोटल आउटपुट हाई रहता है but the yield per hectare अगर हम बात करें तो वो लो रहती है पर हेक्टेयर, ठीक है, वो याद रखना। In some regions the winter season is long, तो कुछ कुछ ऐसी जगहें भी होती हैं जहाँ पर विंटर सीजन बहुत टाइम के लिए चलता रहता है। दो दिस रिस्ट्रिक्ट्स, ये रोकता है द ग्रोइंग सीजन को, है ना। ग्रोइंग सीजन के लिए हमें बहुत ज़्यादा ठंडा वेदर तो नहीं चाहिए होता है, तो in such areas only single crop ही हम उगा सकते हैं कि भाई जब थोड़ा गर्मी होगी तो तभी हम उगा पाएंगे। इन मिक्स्ड फार्मिंग क्या होता है, live stocks are rear reared along with the crop farming. तो इसमें क्या होता है कि जानवर भी पाले जाते हैं, रेयर किए जाते हैं और क्रॉप फार्मिंग भी होती है। Fodder crops are cultivated along with food crops. Fodder मतलब चारा वगैरह, है ना, अपने जानवरों को खिलाने के लिए तो चारा वगैरह भी उगाया जाता है फूड क्रॉप्स के साथ साथ। Cattle rearing for milk, cattle मतलब जानवर पाले जाते हैं मिल्क के लिए और मीट के लिए, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है ऑफ द मिक्स्ड फार्मिंग का। It is mostly practised in thickly populated areas of Europe. तो ये कहाँ की जाती है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, थिकली पॉपुलेटेड एरियाज हैं कहाँ के, यूरोप के, ईस्टर्न यूएसए के। ये पेज हमारा हो चुका है, ये भी हो चुका है, यहाँ जाओ। Argentina, South East Australia, New Zealand and South Africa. तो यहाँ यहाँ होता है। द फार्मर जो होते हैं वो क्या करते हैं, द फार्मर फॉलो करते हैं a well developed system of crop rotation. Crop rotation क्या हुआ कि क्रॉप कभी कोई सी उगाई कभी कोई सी उगाई, तो विच ऑल्सो हेल्प करता है in retaining the soil fertility. अभी हमने पीछे भी बात की थी कि भाई क्रॉप रोटेशन से जो है फर्टिलिटी बनी रहती है, which also help in retaining the soil fertility. The yield is generally high. So इसमें क्या होता है, जो उपज होती है वो काफ़ी हाई रहती है। एफिशिएंट मेथड ऑफ फार्मिंग जो होते हैं वो quick means of transportation and ready market is nearby thickly populated areas में इंश्योर करते हैं कि गुड रिटर्न्स भी मिल जाएंगे फार्मर्स को, है ना।
कि भाई क्या होगा वहाँ पे एफिशिएंट मेथड ऑफ फार्मिंग वो यूज़ कर रहे हैं, क्विक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, फटाफट से आराम से ट्रक वगैरह लद के मार्केट पहुँच जाएगा। रेडीमेड हमें मार्केट मिल रही है जहाँ पे बंदे हमारा सामान खरीद लेंगे। तो ऑब्वियस सी बात है थिकली पॉपुलेटेड एरिया तो बिक भी जल्दी जाएगा, तो रिटर्न जो है फार्मर को बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। अब आ जाओ प्लांटेशन Agriculture क्या होता है भाई। Plantation agriculture is a type of commercial farming, ये भी एक तरीके की कमर्शियल फार्मिंग है, यानी बाजार में बेचने के लिए ही उगाया जा रहा है। It was introduced by the Europeans in the tropical and sub tropical regions में। तो ये भी आ सकता है, पूछा जा सकता है आपसे कि किसने इंट्रोड्यूस किया था प्लांटेशन Agriculture को, तो यूरोपियंस ने किया था। और the the farms called estates, तो फार्म्स को ऐसे वाले को एस्टेट्स बोलते हैं, आर वेरी लार्ज, काफ़ी बड़े होते हैं। एफिशिएंट एंड साइंटिफिक मेथड्स यहाँ पर यूज़ किए जाते हैं। Cheap and cheap and skilled labour होती है, मतलब चीप मतलब सस्ती मिल जाती है लेबर, यहाँ पर जो काम करते वाले मजदूर हैं कम पैसों में मिल जाते हैं। एंड ह्यूज कैपिटल इन्वेस्टमेंट, काफ़ी ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पर रिक्वायर्ड रहता है। Mostly a single crop of tea है या कॉफ़ी है, शुगर केन गन्ना है, रबड़ है, बनाना है, स्पाइसेस यानी मसाले एंड कॉटन वगैरह जो है वो यहाँ पर ग्रो किया जाता है। The plantation are managed like industrial units, तो प्लांटेशन को ऐसे ही किया जाता है जैसे कि कोई इंडस्ट्रियल यूनिट लगी हुई है वहाँ पे। Example of such farmings are rubber plantation हो गया, वो कहाँ पर है? रबड़ प्लांटेशन कहाँ पर है? uh, मलेशिया में है। और कॉफ़ी प्लांटेशन ब्राज़ील में है, टी प्लांटेशन इन इंडिया है, एंड बनाना प्लांटेशन कहाँ पर है? वेस्ट इंडीज़ में है। तो यहाँ इसके बाद आता है ये पॉइंट हमारा डेयरी फार्मिंग का, ठीक है। सो डेयरी फार्मिंग क्या होता है? डेयरी मतलब दूध से संबंधित, has been developed to most the needs of the industrial cities में। इट्स ग्रोथ, जो इसकी ग्रोथ होती है एंड जिसका डेवलपमेंट होता है, एज इट्स रूट्स कहाँ है, मतलब शुरुआत कहाँ से हुई थी? यूरोप से हुई थी, where the climate is suitable for natural pastures, जो नेचुरल पैस्चर्स के लिए क्लाइमेट है वो सुटेबल था। Cattle are reared for milk, तो मिल्क ठीक है, डेयरी से समझ लो यही। तो जो जानवर है वो पाले जाते हैं दूध के लिए। और near big cities to meet the needs of the people working in factories. अब बहुत सारे लोग इस फैक्ट्री में काम कर रहे थे, सबको चाय वगैरह दूध वगैरह चाहिए ना, तो उनके आसपास के एरियाज़ में ही ये किया जाता है। Dairy farms need a large labour, dairy farms में बहुत ज़्यादा बहुत सारे लोग चाहिए to force to look after the cattle, जानवरों की देखभाल भी करनी है, उनके लिए भी चाहिए। तो at present machines are widely use for milking, दूध निकालने के लिए पहले तो हम हाथ से ही निकालते थे ना लोग जानवरों का, लेकिन अब क्या है मशीन्स भी लग गई हैं, फीडिंग का है और क्लीनिंग है, इन सब के लिए मशीनें आ गई हैं। तो सब कैटल का ये सारा कार्य जो है जनरली मशीन्स करने लगी हैं आजकल। ह्यूज कैपिटल इन्वेस्टमेंट्स दस नीडेड, लेकिन क्योंकि मशीनें लगानी है इतनी सारी, बहुत सारा पैसा भी चाहिए डेयरी फार्मिंग में। तो बस ये होता है फिनिश हमारा चैप्टर, और चैप्टर ले गया फोर्टी मिनट्स, ठीक है। बट चलो एक ही बार में मैंने चैप्टर फिनिश कर दिया, वरना वीडियो वन और वीडियो टू ढूंढनी पड़ती है बच्चों को। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ये सम अप पॉइंट जो है वो बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चल then love you all and bye bye.